आज के इस वीडियो में हम देखेंगे unit three fundamentals of computers का एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़। ये जो है हमारा एक का सिलेबस है, इसकी यूनिट वन और यूनिट टू इस चैनल पर मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। तो अब सिलेबस देख लेते हैं इसका। इसके अंदर हम इंटरनेट के बारे में पढ़ेंगे, इंटरनेट का ओवरव्यू लेंगे, architecture, functioning, basic services like W W W, F T P, telnet, Gopher etcetera, search engines, email and web browsers, इन सबको हम देखेंगे बड़े अच्छे से और समझेंगे थ्रू द एग्जांपल्स की क्या चीज़ें होती हैं। उसके बाद हमारा जो इस यूनिट का अगला पार्ट है वो है इंटरनेट ऑफ थिंग्स, जिसके अंदर हम आई आई ओ टी जिसको शॉर्ट में कहते हैं उसकी डेफिनेशन देखेंगे, सेंसर्स क्या होते हैं आई ओ टी के, उनके टाइप्स और उनके features, smart cities, industrial internet of things, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में और इस ही लेक्चर में कम्प्लीटली कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले अब आप अपने टॉपिक पे आ जाओ जिसका नाम है इंटरनेट और इंटरनेट का ओवरव्यू। तो ओवरव्यू देखते हैं इंटरनेट का क्या होता है कि जो ये हम सबसे पहला पॉइंट देख रहे हैं इसमें है कि global system of interconnected networks. तो हमारा जो इंटरनेट है वो एक ग्लोबल सिस्टम है इंटरकनेक्टेड नेटवर्क्स का। यानी कि आप मान लीजिए आपने क्या किया, आपने अपने घर में कंप्यूटर्स हैं, दो लैपटॉप्स हैं और उन दोनों लैपटॉप्स को through the LAN cable connect कर लिया और उनकी नेटवर्क की कॉन्फ़िगरेशन कर ली। एग्जाम्पल है, जस्ट हेडेक लेने की ज़रूरत नहीं है कि समझ नहीं आ रहा क्या हो रहा है। तो फॉर एग्जांपल आपने उनको लैन केबल से कनेक्ट कर दिया आर जी फोर्टी फाइव जो पोर्ट होता है उसके थ्रू, और आपने अंदर उसकी सेटिंग्स में कॉन्फ़िगरेशन करी और अब आप दोनों कंप्यूटर्स एक दूसरे की फाइल्स को एक्सेस कर सकते हो जो भी उनके हार्ड डिस्क पे इंडिविजुअली स्टोर्ड है। तो ये क्या हुआ, आपका एक नेटवर्क बन गया कि दो मशीन आपस में कम्युनिकेट कर रही हैं। इसी तरीके से हमारे पास क्या हुआ कि हमने बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे नेटवर्क्स को कनेक्ट करा और उनको जब कनेक्ट करते चले चले गए और दुनिया की हर मशीन एक दूसरे से कनेक्ट होने के काबिल हो गई तो उसको कहा गया इंटरनेट। तो आज की डेट में आप देखते हैं कि आप कोई चीज़ अगर मोबाइल में रिचार्ज कराते हैं, मोबाइल डेटा ऑन है, इंटरनेट का डेटा है आपके पास, इंटरनेट का पैक है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप भाई अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पे चैट कर सकते हैं, फाइल्स को शेयर कर सकते हैं। तो आप क्या है, इंटरकनेक्टेड हैं आपस में, तो आप इंटरनेट का यूज़ कर रहे हैं। ओके, इसी तरीके से जो ये नेटवर्क बनता चला गया इसमें हमें इंटरनेट मिल गया क्योंकि हमारी सारी चीज़ें कनेक्टेड हैं इंटरनेट से, सारे डिवाइसेस। इसको हम इसके आर्किटेक्चर को और इसकी फंक्शनिंग को आगे आने वाली स्लाइड्स में देखेंगे कि ये कैसे काम करती हैं और कैसे ये पॉसिबल होता है, इसकी जो है बैकएंड कैसी है। अब आप देखो कि each computer has IP address. Her computer का ना एक आईपी एड्रेस होता है। जैसे आपके मोहल्ले में और आपकी गली में, आपकी कॉलोनी में, आ, या अगर आप किसी सोसाइटी में रहते हैं, वहाँ आपका फ्लैट नंबर होगा, हाउस नंबर होगा। तो क्या है, वो आपको इंडिविजुअली आपका एड्रेस है, आपको इंडिविजुअली आइडेंटिफाई कर रहा है आपके घर को उस जगह पे। क्या अगर आपको, आपको किसी को आपके घर पहुंचना है तो आप उसे अपने मकान के एड्रेस बनाओगे, फिर आप उसे अपनी गली बताओगे कौन सी गली में हम रहते हैं या कौन सी सोसाइटी में हम रहते हैं, फिर आप अपना एरिया बताओगे, कुछ लैंडमार्क बताओगे, सिटी बताओगे और स्टेट बताओगे, कंट्री बताओगे और जिप कोड बताओगे। तो इस तरीके से आपका कंप्लीट एड्रेस है। इसी तरीके से हर कंप्यूटर का एक एड्रेस होता है जिसको कहते हैं IP address, internet protocol address. इस एड्रेस की मदद से जो है कोई भी मशीन, हमें जैसे मान लीजिए मेरी मेरी लैपटॉप का कोई एड्रेस है तो मैं विकीपीडिया एक्सेस कर रहा हूँ, तो विकीपीडिया तक रिक्वेस्ट पहुँची कि ये जो बंदा है ये इस पेज की रिक्वेस्ट कर रहा है, इसको ये रिजल्ट चाहिए। तो उसने क्या देखा यूनिकली कि वो मुझे एक रिस्पॉन्स भी तो देगा, उसका आंसर भी तो देगा जो मैं क्वेरी कर रहा हूँ। रिटर्न में जो क्वेरी भेजेगा वो मेरे एड्रेस पे भेजेगा, तो इसलिए एड्रेस की ज़रूरत है। मेरे आईपी एड्रेस से मेरे को आइडेंटिफाई करके मेरे सिस्टम तक वो आंसर भेजेगा। तो ये हुआ आईपी एड्रेस का फंडा, इसको भी आगे डिटेल में देखेंगे। अब है डीएनएस, डोमेन नेम सिस्टम या डोमेन नेम सर्वर। इसकी क्या ज़रूरत होती है? आप देख रहे हैं कि गूगल डॉट कॉम आप सर्च करते हैं तो आपका गूगल का पेज खुल जाता है। एक्चुअली में जब आप गूगल डॉट कॉम सर्च करते हैं तो जो डी एन एस यानी कि डोमेन नेम सिस्टम होता है उसके साथ एक I P address registered है गूगल का। तो हम हर वेबसाइट का आईपी एड्रेस याद नहीं रख सकते क्योंकि नंबर याद रखना हमारे लिए थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन हम नाम या डोमेन याद कर सकते हैं। डोमेन जैसे गूगल डॉट कॉम एक डोमेन है, हम इसको ईजीली याद कर सकते हैं as compare to a number. तो हम क्या करें, गूगल डॉट कॉम टाइप करेंगे तो डी एन एस तक ये रिक्वेस्ट जाएगी ऑटोमेटिकली, इंटरनेट जिस तरीके से काम करता है, और डी एन एस इस डोमेन नेम के साथ जो आईपी एड्रेस मैप्ड है उसको लोकेट करेगा, ठीक है, और वहाँ तक हमारी रिक्वेस्ट पहुँचा देगा, ठीक है। तो ये होता है डी एन एस। और उसके बाद क्या है हमारे पास, internet is accessible to everyone over all over the world. तो पूरी दुनिया में भाई जो भी इंसान है, अगर वो अपने पास, उसके पास एक स्मार्टफोन है या कोई डिवाइस है जिस पे इंटरनेट चल सकता है, वो उसके ऊपर वैलिड पैक है, तो वो कुछ अमाउंट नॉमिनल पे करके जैसे हम फ़ोन में रिचार्ज कर, कराते हैं, वो भी इंटरनेट को एक्सेस कर सकता है। ओके, तो इंटरनेट का आर्किटेक्चर और उसकी फंक्शनिंग की बात करते हैं अब। तो इंटरनेट का जब आर्किटेक्चर आता है हमारे पास, तो उसके लिए हमारे पास दो मॉडल्स होते हैं, T C P I P model और O S I model. T C P I P और ओ एस I model अपने आप में थोड़े वास्ट हैं और हमारे सब्जेक्ट का पार्ट हैं, वो हमारे सिलेबस का पार्ट हैं। हम उसको देखेंगे अलग वीडियो में, मैं उसकी सेपरेट वीडियो अपलोड कर दूंगा उसके लिए, क्योंकि ये थोड़े लेंदी हो जाते हैं। ओके, तो इन डिटेल मैं इन दोनों की वीडियो अपलोड कर दूंगा जिसमें मैं डिटेल में समझाऊंगा इनकी बात के इसके अंदर क्या-क्या कहानी है सारी। इनके अंदर काफ़ी सारी लेयर्स होती हैं जो हमें समझनी है। अब मोटे तौर पे हम ज़रा अपना इंटरनेट का आर्किटेक्चर और उसकी फंक्शनिंग को देखते हैं। तो अगर आपको इंटरनेट का आर्किटेक्चर समझ में आ जाता है तो ऑब्वियसली आपको उसकी फंक्शनिंग भी समझ में आ जाएगी, दोनों मिलती-जुलती चीज़ें हैं। तो देखिए क्या होता है कि ये अगर मान लीजिए ये आप हैं, तो आप अगर कोई भी चीज़ एक्सेस करना चाहते हैं इंटरनेट पे तो वो उस सर्वर पे पड़ी होगी। फॉर एग्जांपल आप गूगल पे कोई क्वेरी सर्च करते हैं तो आपको गूगल डॉट कॉम रिजल्ट्स जो है देता है, प्रोवाइड करता है जब आप सर्च करते हैं, ठीक है। मान लीजिए आप वहाँ पे सर्च कर रहे हैं कोई चीज़, आपने टर्म लिखी ट्रेन, तो आप क्या कर रहे हो, ये आप, आप हो, आप हो क्लाइंट, आपको इस केस में कहा जाएगा क्लाइंट। क्या होता है हमारा क्लाइंट, क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर होता है। इंटरनेट का आर्किटेक्चर जो हमारा बेसिकली होता है क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर होता है। तो इसको आप ऐसे समझो कि आप यहाँ पे क्लाइंट हो और आप सर्वर से कोई चीज़ चाहते हो, तो आप, आपने सर्च करा गूगल डॉट कॉम पे ट्रेन, तो आप जब सर्च करते हो ट्रेन तो आप एक पेज का रिक्वेस्ट करते हो गूगल से, जिसमें आप चाहते हो कि आपको ट्रेन से रिलेटेड जो भी रिजल्ट्स हैं हमारे गूगल के पास, वो हमें रिटर्न करें। तो आप क्या करते हो, आप इस केस में रिक्वेस्ट कर रहे हो सर्वर से, और सर्वर आपको रिटर्न में क्या दे रहा है, रिस्पॉन्स दे रहा है। ये पॉसिबल कैसे हो रहा है, ये हो रहा है इंटरनेट की मदद से पॉसिबल। अब इंटरनेट का आर्किटेक्चर जब हम समझेंगे तो उसके अंदर हम डिटेल में सारी लेयर्स की फंक्शनिंग समझेंगे ओएसआई मॉडल और टीसीपी/आईपी मॉडल के थ्रू, ठीक है। तो आपका क्या होता है, आप रिक्वेस्ट करते हो और सर्वर आपको रिस्पॉन्स देता है, ये होता है सब इंटरनेट के बेसिस पे। अब इंटरनेट थोड़ा चलता कैसे है भाई, अब इसको थोड़ा सा देखते हैं। हमने क्या देखा था कि हमारा जो इंटरनेट होता है वो नेटवर्क्स का, मल्टीपल नेटवर्क्स का इंटरनेट बना होता है मल्टीपल नेटवर्क्स के कनेक्शन से, जब उनको आपस में कनेक्ट कर देते हैं। तो अब यहाँ से देखो हम स्टार्ट कर रहे हैं कि ये हमें, हमारा कोई इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है, मान लीजिए एयरटेल है या जियो है, ये होते हैं हमारे इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स, ओके, जो हमें इंटरनेट की सर्विस प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। और ये अलग अदर इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर से, जो कि वोडाफोन हुआ या और भी बहुत सारे जो जाइंट्स होंगे, उनसे आपस में कनेक्टेड रहते हैं। तो इनका सबका एक नेटवर्क बनता जा रहा है, ठीक है। अब ये जो आई एस पीज़ हैं ये अलग-अलग कंट्रीज से कनेक्टेड होते हैं वाया फाइबर ऑप्टिक्स। तो फाइबर ऑप्टिक्स के जो तार होते हैं, फाइबर ऑप्टिक्स जो हमारी केबल होती है, ये समुद्रों के नीचे, समुद्रों के अंदर बिछी रहती है, ओके, ताकि ये अलग-अलग जो हमारी कंट्रीज़ हैं उनके साथ हमारे कनेक्शंस हो पाएँ, ठीक है। इसी वजह से हमारा इंटरनेट सक्सेसफुली काम कर पाता है, क्योंकि सब सर्वर्स जो हैं आपस में कनेक्टेड हैं थ्रू थिक फाइबर ऑप्टिक्स। तो ये आगे जाके और सर्वर से कनेक्टेड हैं, तो हम कुछ रिजल्ट, हम कुछ रिक्वेस्ट करते हैं तो वो सर्वर्स हमें रिजल्ट जो है प्रोवाइड कर, कराते हैं। तो इंटरनेट सर्विसेज का आपस में नेटवर्क होता है, पूरा इनका वेब बना रहता है कि ये सब चीज़ें आपस में कनेक्टेड हैं थ्रू राउटर, स्विचेस, ये सब हमारे पास चीज़ें यूज़ होती हैं। राउटर, स्विचेस, ये सब क्या चीज़ें होती हैं, हब्स वगैरह, ये सब हम ओ एस आई और T C P I P model जब पढ़ेंगे उसमें देखेंगे, हमें क्लियर में क्लियरली समझ में आ जाएंगी ये सारी चीज़ें। तो अब आप देखिए, अब आप देखिए हमारे पास जो अगला टॉपिक आता है वो आता है फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो हमें ये देखना है कि हमारा फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होता क्या है। तो देखो, हम जब हमें इंटरनेट से कोई फ़ाइल डाउनलोड करनी होती है तो वो जिस प्रोटोकॉल के थ्रू, प्रोटोकॉल हमारा क्या होता है, protocol is basically a set of rules. तो हमारे पास कुछ सेट ऑफ रूल्स हुए, उनको हम बोलेंगे प्रोटोकॉल। उनकी टेक्निकल टर्मिनोलॉजी होती है प्रोटोकॉल, सेट ऑफ रूल्स की। तो हाँ, कोई भी प्रोटोकॉल कुछ सेट ऑफ रूल्स को फॉलो करेगा, उस मदद से उस रूल्स को वो फॉलो करेगा, उसकी मदद से, उन रूल्स की मदद से हम तक कोई फाइल पहुंचेगी। फॉर एग्जांपल, हम डाउनलोड करने, करना चाहते हैं नेट से कोई फाइल, हम गूगल पे जाके सर्च करते हैं कि क्रोम वेब ब्राउज़र हमें डाउनलोड कर दीजिए या कोई फ़ाइल हमें डाउनलोड करनी है, हम उसका सर्च करते हैं कि ये वाला सॉन्ग डाउनलोड करना है मुझे इंटरनेट से। तो ये क्या है, जो सॉन्ग है, ये सब फाइल्स हैं, ये कोई सॉफ्टवेयर हम डाउनलोड कर रहे हैं तो वो फाइल्स हमारे तक फ़ाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल के थ्रू आती हैं, ठीक है। ये T C P I P suite होता है हमारा, जो T C P I P suite उसके अंदर काम करती है। T C P I P protocol के अंदर ही एक सब प्रोटोकॉल है जो है फ़ाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो हमारा T C P I P protocol वो ही है जिस पर करंटली आज की डेट में इंटरनेट वर्क कर रहा है। टी सी पी I P को हम डिटेल में देखेंगे, अगर अभी समझ में नहीं आ रहा तो कोई चिंता की बात नहीं है, अभी हम बहुत हाई लेवल व्यू देख रहे हैं चीज़ों का। तो फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल हमारा पोर्ट नंबर 21 पे चलता है। पोर्ट भी क्या होते हैं, क्या यूज़ होता है, अलग अलग पोर्ट क्यों होते हैं हर प्रोटोकॉल के, ये भी हम मॉडल्स के अंदर ही कवर करेंगे इन डिटेल। ओके, तो उन वीडियोस का आप ज़रूर वेट करें और उन्हें जब भी वो अपलोड हो ज़रूर देखें, वो भी जल्द ही इस चैनल पर अपलोड होने वाले हैं, ठीक है। तो सेम ये रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स आर्किटेक्चर की तरह होता है। हमने देखा था अभी क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर, उसे कहते हैं रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स आर्किटेक्चर भी कह देते हैं। तो हम कोई फाइल रिक्वेस्ट करते हैं डाउनलोड करने के लिए, तो उसके रिस्पॉन्स में हमें सर्वर उस फाइल का लिंक देता है और वो फाइल हमारे कंप्यूटर पे धीरे धीरे हमारे इंटरनेट की स्पीड के थ्रू, जो भी हमारी इंटरनेट स्पीड होती है उसके अकॉर्डिंगली वो डाउनलोड होना, ट्रांसफ़र होना शुरू हो जाती है। ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल क्यों कह रहे हैं इसको, क्योंकि क्या हो रहा है, आप थ्रू द इंटरनेट वो फाइल कहीं और पड़ी है, किसी और कंप्यूटर सिस्टम पे, किसी और सर्वर पे पड़ी है, वहाँ से वो ट्रांसफ़र हो रही है आपके सिस्टम पे। ओके, वो धीरे धीरे ट्रांसफ़र हो रही है। तो ये हुआ फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल हमारा। अब आप देखिए कि टेलनेट क्या होता है। Telnet is equals to terminal plus network. तो टर्मिनल और नेटवर्क, हमने जब टर्मिनल को नेटवर्क से कनेक्ट कर दिया, टर्मिनल क्या होता है, जब आप कमांड्स देते हो, ठीक है, तो connect to remote computer and give commands to it to perform operations on it. तो अगर आप अपने कंप्यूटर पे देखो तो आप सी एम डी खोल के कमांड दोगे तो आपके कंप्यूटर में कोई चीज़ परफॉर्म होगी, पर कोई और कंप्यूटर है, आप उसे कंट्रोल करना चाहते हो, यहाँ बैठ के वो कहीं और दूर रखा है, आप उसे कमांड्स देना चाहते हो, तो आप यूज़ करते हो टेलनेट प्रोटोकॉल का। तो आप टेलनेट की मदद से टर्मिनल पे कमांड देते हो दूसरे कंप्यूटर की, और वो जो है कमांड्स उस सिस्टम पे परफॉर्म होती हैं, जिस पे हो सकता है कोई और प्रोग्राम्स हो, वो प्रोग्राम्स आपके कंप्यूटर पे इंस्टॉल्ड ना हो, पर दूसरे सिस्टम पे वो इंस्टॉल्ड होंगे, जो भी रिमोट सिस्टम है। एक तो जो आप हो, आपका सिस्टम होगा लोकल सिस्टम, ओके, और आप जिस कंप्यूटर को कमांड दे रहे होगे टेलनेट के थ्रू, वो होगा आपका रिमोट सिस्टम। तो आप रिमोट सिस्टम तक कमांड्स दे रहे हो। तो इस रिमोट सिस्टम पे मान लो आप एम एस ऑफिस की, फॉर एग्जांपल, ये टेलनेट बहुत पहले यूज़ होता था, लोकल सिस्टम पे आपके एम एस ऑफिस नहीं है और आपके रिमोट सिस्टम पर एम एस ऑफिस है, तो आप इसके थ्रू, टेलनेट के थ्रू इसके एम एस ऑफिस पे काम कर सकते हो। फॉर एग्जांपल, मैं ये नहीं कह रहा एम एस ऑफिस ही यूज़ होना है, बहुत पुरानी टेक्नोलॉजी है, तो इसके थ्रू आप दूसरी मशीन को यूज़ कर सकते थे। ये हुआ आपका टेलनेट। अब आपका आता है गोफर। गोफर में क्या है भाई, ये भी प्रोटोकॉल होता था एक तरीके का पहले, जिसको अब यूज़ नहीं करते हैं। इसके अंदर हमारा क्या होता था, हमारा हायरार्किकल हायरार्किकल स्ट्रक्चर होता था। जैसे आप देख रहे हो इन्फॉर्मेशन अबाउट गोफर, ये सब हायरार्की हायरार्की में मेन्यू ड्रिवन फॉर्म में यहाँ पे जो है अवेलेबल है हमारे लिए कि हम एक मेन्यू को एक्सेस कर रहे हैं। तो ये देखने में बहुत ज़्यादा जब बढ़ती थी फाइलें तो एक तो देखने में देखो आप देखो बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा, आपको अट्रैक्टिव सा नहीं लग रहा, इंटरेक्टिव सा नहीं लग रहा, बहुत ज़्यादा टेक्सचुअल इन्फॉर्मेशन है। तो ये सब चीज़ें आगे आते आते वेब से, वर्ल्ड वाइड वेब से जो H T T P protocol, H T T P हमारे जो प्रोटोकॉल पे काम करता है वर्ल्ड वाइड वेब पे जिस पे वेब पेजेस होते हैं, उसने रिप्लेस कर दिया इसको गोफर को आके। तो ये जो आपका गोफर है ये बहुत पहले यूज़ हुआ करता था वेब से पहले। तो इस तरीके से स्ट्रक्चर्स आपके जो फाइल्स थी वेब पेजेस थे स्ट्रक्चर्स में ऑर्गेनाइज होते थे और आप इनको जाके एक्सेस करते थे एक एक करके। तो हायरार्किकल फॉर्म हो जाती थी यहाँ पे।
तो अगला हमारा टॉपिक है वो है इंटरनेट ऑफ थिंग्स। तो जैसे कि नाम हमारा सजेस्ट कर रहा है, हम इसमें चीज़ों को जो है इंटरनेट से कनेक्ट कर देते हैं। तो इससे पहले कि मैं आपको और डिटेल में चीज़ें बताऊँ, आगे आने वाले टॉपिक और डिटेल में बताऊँ, सबसे पहले आप ये समझें कि आपके घर में एसी होगा। तो आजकल जो एसी आ रहे हैं, आजकल नहीं बल्कि कुछ टाइम से आ रहे हैं कि वो जो है आपके वाईफाई से पेयर हो जाते हैं। आपके पास स्मार्ट लाइट्स हैं, वो वाईफाई से पेयर हो जाती है। तो आप अपने फ़ोन में कोई ऐप खोलते हैं और आप उसके थ्रू लाइट को ऑन ऑफ़ कर सकते हैं और अपने एसी को टर्न ऑन या टर्न ऑफ़ कर सकते हैं। तो मान लीजिए आप अपने ऑफिस से घर आ रहे हैं और घर पहुंचने वाले हैं, तो पंद्रह बीस मिनट पहले जब आप अपने घर पहुंचने वाले हो, फ़ोन में ऐप खोल के उसको जो है एसी को ऑन कर सकते हैं अपने फ़ोन की ऐप से। ये सब पॉसिबल कैसे है? क्योंकि जो आपका एसी है और आपका फ़ोन है वो सब इंटरनेट से कनेक्टेड है, वो स्मार्ट चीज़ें हैं, सब स्मार्ट डिवाइसेस हो रहे हैं आज की डेट में। तो इंटरनेट ऑफ थिंग्स हो गया वो, ठीक है। तो ये हमारे पास एक बहुत बड़ा एडवांटेज आ जाता है। ये बहुत बेसिक एग्जांपल था आपको समझाने के लिए। तो नेक्स्ट जो है हमारा टॉपिक आता है वो होते हैं सेंसर्स के हमारे पास सेंसर्स किस किस टाइप के होते हैं आईओटी में। तो देखो हमारे पास सेंसर्स तो बहुत सारे होते हैं और पहले से ही हैं, यूज़ हो रहे हैं, लेकिन अब उनको क्या किया है, उनको इंटरनेट ऑफ थिंग्स आने की वजह से जब से हम उनको इंटरनेट के साथ एम्बेड करना शुरू कर दिया है तो उनके जो बेनिफिट्स हैं वो नेक्स्ट लेवल हो गए हैं। तो जो सबसे पहले है हमारे पास सेंसर वो है प्रॉक्सिमिटी सेंसर। प्रॉक्सिमिटी सेंसर क्या होता है कि वो डिटेक्ट कर लेता है कि कोई चीज़ उसके आसपास है या नहीं है, ये सब चीज़ें डिटेक्ट कर लेता है। तो प्रॉक्सिमिटी सेंसर्स का आप ये देखिए कि आज की डेट में यूज़ हो रहा है स्मार्ट सिटीज़ में, वो हम आगे आने वाली स्लाइड में भी देखेंगे कि स्मार्ट सिटीज़ में उसका इस तरीके से यूज़ हो रहा है कि जो आपके प्रॉक्सिमिटी सेंसर्स हैं उनको पार्किंग लॉट्स के अंदर लगा देते हैं। तो किसी बिल्डिंग में आपको जाना है, आप वहाँ की ऐप डाउनलोड करें और आप वहाँ पे देख सकते हैं कि कौन सी पार्किंग आपके लिए अवेलेबल है और कौन सी नहीं है, कि वहाँ पे जो पार्किंग का स्लॉट है वहाँ पे एक प्रॉक्सिमिटी सेंसर लगा हुआ है और उसके ऊपर कोई कार खड़ी है तो वो उसको सेंस कर सकता है और ऐप में शो कर सकता है कि पार्किंग जो है ऑक्यूपाइड है। और इसी तरीके से फ्री पार्किंग भी दिखा सकता है। तो किसी को जाना है तो उसे सारी जगह पार्किंग ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि ऐप पे देख के कि कहाँ पे जगह खाली है वहाँ पे जाके अपनी गाड़ी को पार्क कर सकता है। सेकंड पॉइंट पे भी मैंने दोबारा लिख दिया बाय मिस्टेक।
थर्ड है केमिकल सेंसर्स। तो केमिकल कोई किसी तरीके की गैस तो रिलीज़ नहीं हो रही है कहीं शहर में, हार्मफुल गैस उसको सेंस कर ले और अथॉरिटीज़ तक वाया द इंटरनेट वो सेंसर डिटेल को पहुंचा देगा। वाटर क्वालिटी सेंसर और टेम्परेचर सेंसर, इन सब के अपने अपने यूजेस हैं और इसके बहुत सारे प्रकार प्रकार के एग्जाम्पल हैं सेंसर्स के, आप उन्हें गूगल करके चाहे तो पढ़ सकते हैं, पर यहाँ से आपको बेसिक आइडिया लग गया होगा। फिर देखो स्मार्ट सिटीज़ हमारा अगला टॉपिक है कि स्मार्ट सिटी किस तरीके की होती हैं। तो स्मार्ट सिटीज़ में हमारे पास होता है स्मार्ट पार्किंग लॉट, मैंने अभी आपको बताया कि किस तरीके से प्रॉक्सिमिटी सेंसर्स का यूज़ करके पार्किंग लॉट हम देख सकते हैं। फिर स्मार्ट वेस्ट मैनेजमेंट के अंदर यह है कि जो आपके कंटेनर्स होते हैं विदेशों में, इंडिया के बाहर कई जगह ऐसा होता है कि वहाँ पे ट्रक उन कंटेनर्स को पिकअप करने आते हैं जो कॉलोनीज़ में बाहर रखे हुए होते हैं, लोग जिसमें जाके अपना कूड़ा डालते हैं। तो उसके अंदर आप लेवल का सेंसर अगर एम्बेड कर दिया जाए, जो किया जाता है, तो वहाँ पे लेवल का सेंसर उसमें होता है कि एक लेवल के ऊपर अब वेस्ट पहुँच गए तो जो वहाँ पे आसपास जो भी ट्रक का ड्राइवर होगा, गार्बेज ट्रक का ड्राइवर, उस तक वो नोटिफिकेशन पहुँचेगी और वो वहाँ जाके उस वाले जो है कंटेनर को एम्प्टी कर सकता है। स्मार्ट ट्रैफिक कंट्रोल सिस्टम्स वो सेंसर्स की मदद से सेंस कर सकते हैं कि ट्रैफिक इस वक्त कैसा है, कौन से मोड़ पे, कौन सी साइड से, कौन से इंटरसेक्शन पे किस तरफ ज़्यादा भीड़ है, तो उस जगह पे से लोगों को निकालने के लिए टाइमर का जो अपना काउंटडाउन टाइमर चलता है कि कितनी देर तक लाइट ग्रीन रहेगी, उसको एक्सटेंड कर सकता है कि जहाँ पे ज़्यादा ट्रैफिक है वहाँ से ज़्यादा लोगों को निकलने का टाइम मिल सके। तो ये और इसके तरीके से बहुत सारे स्मार्ट सिस्टम्स होते हैं और जब वो किसी सिटी के अंदर इम्प्लीमेंट किए जाते हैं तो सिटी को स्मार्ट सिटी कहा जाता है। फिर जो हमारा लास्ट टॉपिक है आईओटी का, वो है इंडस्ट्रियल आईओटी। तो जो आपने आईओटी डिवाइसेस को आप इंडस्ट्री में लार्ज स्केल के लिए यूज़ करते हो, आ, कोई फेलियर होने वाला है, कोई रोबोट्स चल रहे हैं, तो वहाँ पे हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि ये पार्ट की कंडीशन कैसी है सेंसर्स के थ्रू, और प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि फेलियर होने वाला है और उसकी वजह से हम पार्ट्स का मेंटेनेंस कर सकते हैं ताकि हमारा फेलियर अकर ना हो। और avoidance of problems that may cause emergency situations, अगर आपका वहाँ पे सेंसर्स नहीं है और रोबोट ख़राब हो जाता है तो इमरजेंसी सिचुएशन क्रिएट हो सकती है, कोई असेंबली लाइन है वो रुक गई, तो लार्ज स्केल पे जब यूज़ किया जाता है तो वो इंडस्ट्रियल आईओटी उसको कहा जाता है। तो ये था हमारा पूरा टॉपिक। आई होप आपको चीज़ें समझ में होगी।